देखिए, हम लोग आम बोलचाल में एक शब्द का प्रयोग करते हैं, पाबंदी। तो इस वीडियो में पाबंदी का इंग्लिश और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है जानेंगे। हम पाबंदी शब्द को सेंटेंसेस में किस तरह से प्रयोग करते हैं एग्जाम्पल से देखेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, पाबंदी, पाबंदी को इंग्लिश में बोला जाता है regularity, continuity, punctuality, obligation, restriction, controlling या बाइंडिंगनेस। हिंदी में अर्थ होता है पाबंद होने का अवस्थ की अवस्था, मतलब बद्धता या बाध्यता, बाध्यता, मतलब किसी प्रकार के बंधन में पड़ा हुआ, बंधा हुआ, मतलब जिसके, जिस किसी के पैर अगर बंधे हुए हो तो उसको भी पाबंदी बोलते हैं। तो पाबंदी का मतलब हुआ कैद। तो अगर कोई आदमी किसी चीज़ के लिए कैद कर लेता है, पाबंद कर लेता है, अपने हैबिट बना लेता है, तो उसको भी हम पाबंदी बोलते हैं। ठीक है, तो चलिए अब सेंटेंसेस में पाबंदी को एग्जाम्पल से अच्छी तरह से समझते हैं। जैसे बोलेंगे, सभी इंसान के लिए वक्त की पाबंदी ज़रूरी होती है, मतलब वह इंग्लिश में the punctuality of the time is necessary for every person. दूसरा एग्जाम्पल है कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी कई तरह की पाबंदियों में गुजारे, मतलब वह he passed his life with different types of restrictions. तो रेस्ट्रिक्शंस का मतलब पाबंदी। ठीक है, तो उम्मीद है आपने पाबंदी शब्द को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare Desk.